हेलो स्वागत है आपका सरकार एक्जाम वाला में इस वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं अपने इतिहास के पार्ट नुमर वन को जिसमें हम अपने इंपॉर्टेंट को देखेंगे लगवग पचीस सो कोश्चन जो है इस पार्ट में आपके आएंगे ठीक है तो अलावा अन्य जो भी एक्जाम होते हैं उस अभी एक्जाम के लिए बहुत जादे इंपॉर्टेंट है तो जीके और जीएस का ये एक टंपैक्ट प्रोग्राम है जिसमें हम डिसकस करेंगे पूरे इतिहास के कोशन जितने भी टॉपिक हैं महात्यपोड उन सभी से लेटर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सरकारी एक्जाम वाला आप सर्च कर सकते हैं यूटूब पर उसके बाद सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके लामा अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो नीचे आपको लालकलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा उसको प् भी आपको group मिल जाएगा, join कर लिजेगा, एक page होगा, उसके बाद आपको वहाँ पर सारी classes, सारी PDF आपको मिलती रहेगे, ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले प्रशनी के साथ, देखे, इस class में आपको explanation नहीं मिलेगा, इस class में to the point, जो questions है, उसके बाद diet उत्तर, इसकी बाद हम बत करेंगे, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो वह अलग प्रोग्राम में होगा, इसमें हम केवल questions को आपके सामने प्रजन करेंगा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले प्रशनी के साथ, पहला प्रशनी आपके स्क्रीन पर है, कोशन को ध्यान से प्रशन आपके सामने ए, बी, सी, ठीक है, चार पॉम में आपका उप्शन है, तो बताईए इसमें से कौन सा सही उतर होगा, इसका जो सही उतर है, वो है आप्शन नमबर बी, ध्यान से देखेगा, पचीस सो इसापूर से सत्रह सो पचास इसापूर, यह सरवाधिक मानिता प्राप्त है, लोग एजूम बहुत जादे करते हैं, जैसे 800 से 2000 भी कई लोग मानते हैं, लिकिन सबसे जादे मानिता प्राप्त कौन सा है, तो वो पचीस सो से सत्रह सो पचास वाल आप्शन आपका यहाँपर करेट हो जाता है, दूसरा कोशन है, सिंदुखाटी की के समकालीन नहीं है अगर आपको किसी प्रश्ण का उत्तर पता हो तो आप कमेंट जरूर करते रहें बताइए इसका उत्तर क्या होगा इसका उत्तर आप्शन नमबर डी ग्रीक की सब्विता इसके समकालीन नहीं है मिस्र की सब्विता के समकालीन माना जाता है मिश्वकोटाम है कहां तक इस छेत्र तक विस्तित थी तो option आपके सामने इसका जो सही उत्तर है वह option number D पंजाब राजस्थान गुजरात उत्तर व्रदेश हरियाना सिंध और बलुचिस्तान क्योंकि यहां पर पुरा तत्व विसेसर की जो सरविछर किये थे खोज किये थे तो वहां पर उनको कुछ अवसेस प्राप्त हुए थे तो इसलिए इन छेत्रों में माना जाता है कि सिंधुगाटी सब्विता का विस्तार था अगला कोशन है सिंधुगाटी की सब्विता में घोड़े के अवसेस कहां से मिले हैं चार option है ब भारत के किस प्रदेश में है आपको बताना है इसका उतर है राजस्थान तो भारत के राजस्थान राज्जी में काली बंगन जो है वह अस्थल है सिंधुगाटी सब्विता का अगला कोशन है निम्रिकित में से किस पदार्थ का उप्योग हडपा कालगी मोहरो या फिर निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था इसका उतर है अप्शन नमर ए सिल खड़ी ठीक है तो जो हलपा कालगी मुहरे या फिर मुद्राएं थी उनका निर्माण मुख्य रूप से सिल खड़ी में किया गया था ठीक है यह पदार्थ सा सिल खड़ी इसमें किया गया अगला कोश्चन है खडपा शब्यता किस यूग की थी इसका उत्तर है option number A कांस यूग ठीक है जो कांसा का यूग था उसी यूग की थी तो ये भी आपको ध्यान में रखना है अगला कोश्चन है सिंदु घाटी सब्यता के लोगों का मुख्य व्यावसाय क्या था इसका उत्तर है option number A व्यावपार जो मुख्य व्यावसाय था सिंदु घाटी सब्यता के लोगों का वो था व्यावपार ठीक है चली आगे बढ़ते हैं अगला कोश्चन है यहाँ पर अगर आप देखें तो सहरी शब्यता थी ठीक है तो इसलिए आपको ये ध्यान में रखना है अगला कोश्चन है हडपा शब्यता के निवासी जो है वो किस प्रकार के थे अब यहाँ पर उत्तरा बताना असान हो गया है क्योंकि सहरी मैंने पहले बता दिया है तो हडपा शब्यता के निवासी थे वो सहरी थे इसलिए explanation नहीं दिया जा रहे क्योंकि जो भी topic है ठीक आते हैं अगला कोश्चन है ओकड़ा कोश्ँन है अगला कोश्चन है इसका उतरहन है C कापास के उत्वादन में जो है हडपा वासी बहुत जादे फेमस थें वह सबसे पहले थें के उत्वादन में-ठीक है अगला कोश्चन है निम्रिखित विद्वानों में से हडपा सब्वेता का सर्व वर्थम खोज करता कौन था? इसका उतर है D, डैयाराम सहानी, तो option number A यहाँ पर करेट हो जाता है, अगला question है, सिंदू सब्वेता का पत्र नगर, यानि कि जिसे बंदरगाह कहा जाता है, यह कौन सा था? सभी प्रशन के उतर देने का प्रयास करिया आप लो, ठीक है, इसका उतर है Lothal, option number B, Lothal, जो है, यह सिंदू सब्वेता का पत्र नगर, यानि कि बंदरगाह था, अगला question है, पैमानी की खोज ने यह सिद्ध कर दिया, है कि सिंदू घाटी के लोग, माप और तौल से परचि इसका उतर, option number D, Lothal, ठीक है, Lothal आपका यहाँ पर सही उतर हो जाता है, अगला question है, हडपा कालिन, समाच किन वर्गों में विभक्त था, इतने part में divide था, इसका उतर है, option number B, विद्वान, योद्धा, या पारिक और स्रमिक, इतने part में divide था, ये भी आपको ध्यान में चरी, अगला question है, सिंदु शब्वेता का सरवाधिक उप्योप्त नाम निम्रिखित में से क्या है, इसका उतर है, option number A, हडपा शब्वेता, सबसे पहले खोज यहीं पर हुई थी, इस वजए से, अगला question है, अब ऐसे भी question आपके state PCS exam में देखे जाते हैं, इसलिए सभी प अबिता में देखने को मिली, तो आपको उसमें से option चुनना है, और नीचे कूट दिया गया है, तो उसमें से सही वाले को टिक करना है, बताइए, पहला दूसरा, तीसरा option है, पढ़िए ध्यान से, उसके विसाल महल और मंदिर होते थें, दूसरा, वे देवियों और देवत दोनों की पुझा करते थें, और तीजरा, वे युद्ध में घोडे द्वारा खीजे जाने वाले रतों का प्रियोग करते थें, तो बताइए, इन चारों में से कौन सा सही हो जाएगा, option देखिए, इसका उतर option नमबर A, यानि कि केवल दो वाला option सही है, ठीका, option नमबर A स थी, सरप्रिधम जो खोज होई थी हरापा सब्यता की, वो किस वर्स में होई थी, इसका उतर है, 1921, 1921 में, next, हरापा सब्यता के बारे में, कौन सी उक्ती, यानि कि कौन सी जो पंक्ती है, लाइन है, वो सही है, चार option है, आराम से पढ़िए, और सही उतर बताइए, इसका उतर option number C, उन्होंने पशुपत्ती का सम्मान करना आरंब किया था, ये वाला जो कथन है, वो सही है, option number A गलत है, अशोमे के बारे में जानकारी नहीं मिलती, गाय उनके लिए पवित्ती, ये भी जानकारी में नहीं मिलती, और उनकी संस्कृती सम्मानत्य इस्थिर न अधारित थी, जो समाजिक पद्धती थी, इसका उतर option number A, उचित समतावादी, ठीक है, उचित समतावादी प्रवित्ती की थी, हलपा लोगों की जो समाजिक पद्धती थी, तो ये भी आपके लिए बहुत जादे महत्रपूर होता है, दास्तरमिक आधारिक बिल्कुल भी गया है, इसका उतर option number B, मोहन जोदोडो, ठीक है, तो सिंदका बाग मोहन जोदोडो को कहा गया है, ये पुरास्थल है, हडपा शब्धता का, नाइस्ट कोशन, हडपा शब्धता के किस संपूर छेत्र का अकार, अगर आप देखें कि जहां जहां पर मौजूद है हडपा सब्धता, तो अगर उनका एक चित्र बनाईए, डाइगराम बनाईए, तो किस प्रकार का आपको देखने को मिलता है, वर्गा कार, आयतागार, त्रिबुजा कार, या फिर गोला कार, इसका उतर है, त्रिबुज कार, आपको उतर हो जाएगा, आप्शन नूबर C, यहाँ पर आपको सूची दिया गया है, सुची 1 है, जिसमें अस्तल है, और सूची 2 जिसमें नदी है, आपको मिलान करना है, कौन सा अस्तल, किस नदी से लिंक करता है, किस नदी के तड़ पर है, तो आपके सामनेे орफश जाते हैं ठीक है बहुत important question है यह इसका उतर है option number A अब देखिए हडपा शबयता के अगर हम बात करें तो हडपा शबयता जो है आपका रावी स्वारी सिंद्व नदी ठीक है किस नदी के साथ शिंद्व नदी एक मिट्रू जाई है हाँ चलिए यहाँ पर हडपा नहीं एक मि question है हडपा शबबयता के अंतरगत हल से जोते गए खेत का साथ ची कहां से मिला है इसका उतर है option number C काली बंगा काली बंगा से हमें यह देखने को मिलता है सैंदव शब्यता की इटों का अलंकरड किस अस्थान से मिला है इटों का जो अलंकरड है वो आमें किस अस्थान से देखने को मिलता है इसका उत्तर है option number A, काली बंगा, काली बंगा से हमें देखने को मिलता है, तो ये चीज़ याद रखिएगा, हल से जोते गए खेत और इटो का अलंकरण, ये दोनों चीज़ जो है, वो काली बंगा से देखने को मिलता है, फूचित आते हैं आपके एक्जाम में ऐसे प्रश् इसका उत्फिद है, इसका उत्तिर option number B, शिंद में, ठीक है, कहां पर? तो सिंद आपका यहां पर सही उत्तर हो जाता है, वो क्योंद जो जो है, वो सिंद में इस्थिद है, अगला कोशन है, सिंद शब्यता में व्रिहत असनाना गार कहां पर पाया गया है? व्रिहत असना आप्षिन की मुद्रा में किस देवता की संथुली चित्र देखने को मिलता है इसका उतर option number A, आद्य शिव, ठीक है, ये क्या है, आद्य शिव है, ठीक है, तो आद्य शिव के बारे में हमें देखने को मिलता है, next question है, निम्निकित में से कौन सा हड़ापा कालिन अस्थल गुजरात में था? बताई इस प्रशन का उतर, इसका उतर option number D, लोथल, लोथल के बारे मैंने बताया था, लोथल क्या है, एक बंदरगाह है, पत्तन है, इसके अलावा, ये जो है, हड़पा कालिन अस्थल गुजरात में इस्थित है, जो लोथल है, next question है, मोहन चोड़ों का अस्थानिय नाम क्य बहुत बार पूछा गया question है, कई बार एक्जाम में पूछे गया और बहुत सारा एक्जाम में पूछे गया, तो बताईए से इस प्रशन का उतर, बदाना ये भी नेक्ट को वचन हरपा श्भिटा का प्रचीलिः नाम क्या है, हडपा शब्वेता का प्रचलित नाम क्या है इसका उतर है option नमर सी सिंदु घाटी सब्वेता तो ये सिंदु घाटी सब्वेता क्या है हडपा शब्वेता और कई बार पुछ लेता है कि सिंदु घाटी सब्वेता के लिए सही उप्युक्त नाम क्या है या फिर उपियुक नाम क्या है तो वो क्या हो जाएगा हड़ापा सब्वेता एक दूसरे से ऐसे पूछता है कभी इसके बारे में पूछ रहेगा तो कभी इसके बारे में गुमा फिर आगे कोशन यह पूछा जाता है नगे कोशन है कि सेंद्वे अस्थलों के उत्खनन से प्राप्त मुहरों पर्निम्लिकित में से किस पशू का सरवाधिक उत्केडन हुआ है आपको बता रहे हैं कि जो मुहरे हैं उसमें किस पशू का जादे तर हमें चित्र देखने को मिलता है इसका उतर है option number C bell bell का जो है चित्र हमें देखने को मिलता है और जितने भी मुहर पराप्त हुए उसमें सबसे जादे और भी है ठीक है और भी पशू के बारे मिला है लेकिन सबसे जादे जो है बैल के बारे में देखने को मिलता है तो यह question भी पूछा जाता है सिंदुगाटी सब्वेता जो है वो जानी जाती है तो किस चीज के लिए जानी जाती है किस कारी के लिए किस चीज के लिए जानी जाती है इसका उतर है अपने नगर नियोजन के लिए जिस प्रकार से वहाँ पर घरों का निर्माड किया गया है नालियों का निर्माड किया मतलब निवनी में से कौन सा अस्थान जो है वो भारत में स्थित है और यह सब ही क्या है सिंदुगाटी सभ्यता के अस्थल है अस्थान है इसका उतर है C लोथल लोथल इसदार राइट एंसवर लोथल जो है कहाँ पर है मैंने आपको अभी बताया गुजरात में ठीक है बंदरगाह वाले छेत्र में तो यह आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन है भारत में खोजा गया सबसे पुराना सहर कौन सा है मदलब आपको बताना इन में से भारत का सबसे पुराना सहर जो खोजा गया था वो कौन है इसका उतर आप्षिन नबडर 1 हडपा हडपा is the right answer यह भारत में खोजा गया जाने वाला सबसे पुराना सहर है पुराना जगह है अगला कोशन है भारत में चादी की उपलाविता की प्राचींतम साच्छा में कहां पर देखने को मिलते हैं याद रखेगा चादी की बात हो रही है इसका उतर आप्शन अबर एक हड़ापा संस्कृति में तो हड़ापा संब्यता में ही देखने को में मिलता है सिंदु शंब्यता के बारे में कौन सा कथन अशत्य है कौन सा कथन जो है वो गलत है आपको बताना है इसका उतर आप्शन नमबर डी लोग लोहे से परचित थे अप्शन नमबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा तो यह कथन जो है वो असत्य है गलत है ठीक है बाकि जितना देखिए जैसे नगरों में नालियों के सुद्र व्यवस्था मैंने बताया सही है वैपार और वाड़ी उननत दसा में थी क्योंकि सब्चादे लोग वैपार कर जाते थे और मात्र देवी के उपाष्णा की जाती थी ठीक है इसका मतलब क्या है समाज जो कैसा था समाज एक मात्र सत्तातमग समाज था अगला कोशन है सोची एक और सोची दो दिया गया है ठीक है तो यहाँ पर सोची एक है आपको मिलान करना है ठीक है और इधर साइड में क्या है सोची दो है आपको मिलान करना है कि कौन सा जो है वो किसके साथ जुड़ता है, अब आपको बताना है कि सिंदुगाटी सब्यता की उत्री सीमा, दच्छडी सीमा, पुर्वी सीमा और पश्चे सीमा कौन कौन सी है, इसका उतर है option number A, ज्यान से देखिए, सिंदुगाटी सब्यता की जो उत्री सीमा है, यह मांडा यानि कि जम कांगे डोर, ठीक है, अब इस तरीके से अगर बना लीजी, यह माल लीजी, इस्ठ है, यह वेश्ट है, और यह नौर्थ है, और यह साउथ है, तो इस्ठ की बात करें, तो इस्ठ सीमा कौन सी है, जो यूपी में है, आलमघीरपुर, उसके बाद अगर हम पश्चमे सीमा की बात करें, तो बलुचिस्थान, ठीक है, जो सुदकांगे डोर है, वहाँ पर, नौर्थ सीमा की बात करें, तो नौर्थ सीमा कौन सी है, जम्मू की, ठीक है, जो मांड़ा वाली है, उसके अलावा, अगर हम साउथ सीमा की बात करें, तो कौन सा है, जो महाराष्ट में, तै जम्मू के समेर में आप देख रहे हैं जम्मू में वो किस नदी के किनारे इस्थित्था इसका उतर आप्षन नमर एक चिनाब नदी ठीक है कहीं चिनाब लिखा होता है कहीं चिनाब लिखा होता है दोनों एक ही है तो चिनाब नदी के किनारे इस्थित्था नेक्ट कोशन है हडपा, कालिन, अस्थल, जो रोपड है, या फिर पंजाब, ठीक है, वो किस नदी के किनारे इस्थित्था, रोपड जो है, कहाँ पर है, यह जान लिजाब के लिए, वो पंजाब, ठीक है, तो किस नदी के किनारे इस्थित्था, इसका उतर, option number B, 17 नदी, यह ध्यान में important question है, next question, हडपा में एक उन्नत जल प्रबंदन प्रडाली का पता चलता है, तो कहाँ से पता चलता है, आपको बताना है, एक उन्नत जल प्रबंदन प्रडाली का, इसका उतर है धौला वीरा, ठीक है, धौला वीरा जो है, जल प्रबंदन के रिए, ठीक है, जैसे धौला, ठीक है तो यहां से आप लिंक कर सकते हैं कि जल जो है वो धोने के लिए उप्योग किया जा रहा है इसका मतलब धौला वीरा में जल प्रवद्नर पढ़ाली का पता जलता है तो option number A करेट हो जाएगा next question है हडपा के मिट्टी के बर्तनों पर समानिते किस रंग का उप्योग हुआ था यह भी question important है बताईए इसका उतर option number A लाल चित्र जो है वो धोसर मिट्बान बोलते हैं तो यह लाल रंग का जो है वो कलर बर्तनों पर हमें देखने को मिलता है यह हडपा के जो मिट्टी के बर्तन होते है next question है सिंद्धुगाटी सब्वेता निमलिकित में से किस युग में पढ़ता है यहाँ पर बताईए इतियास को जो है वो खास करके जो प्रानवी के इतियास है प्राचिनी इतियास है उसमें कई काल खंडों में बाटा गया है तो उसमें से आपको बताना है कि किस युग मे हमें सिंद्धुगाटी सब्वेता के बारे में देखने को मिलता है इसका उतर option number D proto historical period यानि कि आद्य अतिहासिक काल याद रखेगा आद्य अतिहासिक काल जो है आपका यह कौन सा है तो यह सिंद्धुगाटी सब्वेता वाला काल है option number D next question सिंद्धुगाटी सब्वेता की विक्सित अवस्था में निम्निकित में से किस अस्थल में घरों में कुणा के अफसेश देखने को मिलें किस अस्थल से हमें घरों में कुणा देखने को मिलता था इसका उतर option number D मोहन जोदड़ों में ठीक है देखे कुछ ऐसे फेमस अस्थल है जैसे मोहन जोदड़ों हो गया लोथल हो गया काली बंगा हो गया ये कुछ ऐसे फेमस अस्थल है जहां से कई सारी चीजों को देखने को मिला है तो एक बार नाम लिख लिए अस्थल का और कहां पर देखने को मिलते थे मोहन जोदड़ों में सिंदुगाटी सब्वेता को खोज निकालने में जिन दो भारतियों का नाम जुड़ा है विकौन से हैं उन दो भारतियों का नाम बताना है जिन्होंने सिंदुगाटी सब्वेता के बारे में जानकारी जीती खोजा था तो रिद्याराम शहानी और राखलदास बनड़ जी और सबसे पहले कब तो 1921 यह वी ध्यान में रखना है रंगपुर जहां हडपा की समकाली शब्यता थी वह कहां पर है ठीक है आपको बताना है रंगपुर जो है वह इन राज्यों में से कहां पर है इसका उतर है option number C सावराष्ट्र ठीक है सावराष्ट्र प्रांत में रंगपुर जो है देखने को मिलता है और यह समकाली शब्यता थी ठीक है हलपा की इसका उतर है option number B बी क्या है सर जान मार्सल यह भी आपको ध्यान में रखना है सर जान मार्सल जो है यह पुरा तात्विक खुदाई के लिए जो खास करके हलपा और मोहन जोद्रो कास्थल है वहां के प्रभारी बनाए गया थे बने में से किस पशु की आकरती जो मुहर पर मिली है जिससे जियात होता है कि सिंदुधाटी एक मुसौपोटामिया की सविताओं के मद्य एक वियापारी समंद थे हो कौन सा है किस पश्व की आकृति हैं जो मुहर पर मिली है जिसे में पता चल रहा है कि सिंदुगाटी सब्विता और जो मुष्वपटामिक सब्विता है तो दोनों के दोनों जुड़े हुए थे हैं और खास करके व्यापारीक संबंद से तो आपको बताना है वो कौन सा है इसका उतर option number C bell मैंने आपको बताया बैल के जो निसान है वो भी हमें सिंदुगाटी सब्विता में सबसे जादे मुहरों पर देखने को मिले हैं तो किस पशुक की वह है बैल और इसके अलावा इसी बैल के जो आकृति मिली है उसे पता चल रहा है कि सिंदुगाटी सब्वि अगर आप अभी तक वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो को आप लाइक ज़रू करें और वीडियो को सुरूशे लास तक देखें बहुत important question है अगर एक बार से दो बार आप इस questions को देख लेते हैं तो याद रखेगा एक जाम के लिए आपको बहुत फायदा हो कोशन इससे बाहर नहीं आएगा सभी कुछ यहीं से लिंक होगा गुमाफिरा के question पूछेगा लेकिन इससे बाहर कुछ नहीं पूछेगा बताएगे सिंदगवाटी को लोग किस में विश्वास करते थे इसका उतर है मात्र शक्ति में मैंने आपको बताया ना कि मात्र देवी के उपाशना की जाती थी तो मात्र शक्ति में विश्वास करते थे next question है निमलिकित में से कौन सा सिंदो अस्थल समुद्र तड़ पर इस्थित नहीं है आपको बताना है कि कौन सा अस्थल जो है वो समुद्र तड़ पर इस्थित नहीं है इसका उतर option number D, D क्या है कोट दीजी ये कहा पर इस्थित नहीं है तो ये समुद्र तड़ पर इस्थ सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है आपको बताना है कौन सी इमारत जो है सबसे बड़ी मानी जाती है मोहन जोड़ों की को इसका उतर option number A विशाल अस्नानागार ध्यान में रखेगा कई बार конфson हो हिमारत थी एक कोशार है हडपा कलीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति तरीके से ग्रीड पद्धति होती है तो उसी तरीके से इस ब्यवस्था से इसको बनाया था इससे क्या होता था कि सडक घर जो है वो उनके जो मुक्स है वो गल्लियों में खुलते थे उसके अलावा नाली की ब्यवस्था डायट की गए थी सडकों में जूटते थी और घर जो है इस तरीके से बनाया था कि रोड भी जिस तरीके से ये ठीक है इस डिजायन से रोड बना तो किस अस्थल से क्या प्राप्त हुआ था आपको मिलान करना है यहां कोट दिया गया है मैच कराके बताए जल्लिस है इसका उतर है 2-1-4-3 कौनसा हो जाएगा दो एक चार तिन यानि कि लोथल जो है यहां पर गोदी बाडा उसके बाद जो है काली बंगा से कौन सा जोता हुआ खेत धौलावीरा से क्या हो जाएगा हड़ापाई लिपी के बड़े अकार के दस चिन्नो वाला एक सिलालेक और ब की मिट्टी की बनी हुई हल की प्रतिक्र तो बनवाली से क्या मिला बनवाली से हमें हल मिला ठीक है बनवाली यानि हल मिला धौला वीरा से क्या मिला हमें हड़ा पाई लिपी के कुछ लेख मिले सिला लेख मिले काली बंगा से क्या मिला तो जोता हुआ खेद और लोथल से क्य गई गही मुहरों और टेरा कोटा कलाघृतियों में अंकन नहीं हुआ था बताइए प्रस्ण का उत्तर जल्दी से कि इसका उत्तर option number a शेर के बारे हमें देखने को नहीं मिलता हाथी गेंडा बाग देखने को मिलता है लेकिन हमें शेर के के बारे में देखने को नहीं मिलता हडपावासी किस धात उसे परचित नहीं थे इसका उतर है डी लोहा देखी थोड़ा सब्सक्राइब कर देखने को मिलते हैं आपको बताना है कहां से हमी यह देखने को मिला इसके साथ कहां से मिले इसका उतर है सी लोथल लोथल चमी यह देखने को मिलता है ठीक है तब यहां पर यह भी जान रखिएगा लोथल चमी यह भी जानकारी मिलती है नशकोशन है कपास का उत्पादन सर प्रथम सिंदु छेतर में हुआ जिससे ग्रीक या युनान के लोग किस नाम से पुकारा करत इसका उतर है सिंदन ठीक है सिंदन जो है आपका याद रखेगा कॉटन नहीं होगा सिंदन नाम से बुकारा करते थे ग्रीक या फिर युनान के जो लोग कपास को ठीक है तो सिंद शेतर में सबसे पहले उत्पादन शुरू वाता यह भी ध्यान में रखेगा नेश्ट इसका उतर है C, C मतलब दैमाबाद, option number C, दैमाबाद से हमें जानकारी मिलते हैं कि तामबे का रत, ठीक है, जो कि हडपा कालक के साथ जुड़ा हुआ है, next question है, हडपा वासी किन-किन धातूओं का आयात करते थे, इनमें से किन-किन धातूओं का आयात करते थे, आपको बताना है, जल्दी से बताइए, इसका उतर है, चादी, टीन, सोना, टीनों का आयात करते थे, next question, अब यहाँ पर अगर मैं वापस जाओं आपके लिए, उस प्रश्ण में, जैसा कि मैंने बोला, चादी, टीन, और सोना तो जाहिर सी बात है, यह भी सही हो जा रहा है, option एवाला भी सही हो जा रहा है, ठीक है, अब इसके अलावा, अब बी वाले में थोड़ा से confusion है, लेकिन यहाँ पर option D सही हो जा रहा है, तो इसलिए यह ध्यान रखेगा, A और C तो पूरा का पूरा सही है, यह चीज़ आपक हिंदुकुष छेत्र के बदखसा से, ठीक है, तो यह हिंदुकुष के छेत्र से यह आयाद करते थे, next question है, अफगानिस्तान सिंदु घाटी सब्वेता से सम्बनित अस्थल कहां पर है, बताए इस प्रशने का उत्तर, इसका उतर है, सुर्टो गोई, ठीक है, सुर्टो गोई, यह आपका उतर हो जाएगा, option number B, चलिए, next question, कौन-कौन से नगर सिंदु सब्वेता के बंदरगाह नगर थे, आपको बताना है, कौन-कौन से नगर जो है, वो सिंदु सब्वेता के बंदरगाह नगर थे, अगर एक भी नाम आपको पता होगा, तो आप आसानी से उतर बता सकते हैं, चलिए, कोई नहीं, इसका उतर हो जाएगा, option number D, अभ्यान से देखिए, लोथल भी है, सुतकांगे डोर भी है, बाला कोट भी है, अलहादीनों भी है, और कुन-तासी भी है, तो यह सभी के सभी क्या थ नेस्ट कोशन है, मोहन चोदरो से प्राप्त पशुपति, सिव, यानि की आध्य शिव, मुहर में किन-किन जानवरों का अंकन हमें देखने को मिलता है, इसका उतर है D, इन में से सभी व्याग्र, यानि बाग का, हाथी का, गेंडा का, भैसा का और हिरन का, इन सभी के अंकन हमें देखने को मिलते हैं, नेस्ट कोशन, किस हडपा कालीन अस्थल से निर्ति मुद्रा वाली स्तरी का काश्य मूर्ती हमें प्राप्त हुई है, इसका उतर है मोहन जोदोडो से, आप्शन नमबर A, नेस्ट कोशन, किस हडपा कालीन अस्थल से पुजारी की प्रस्तर मूर प्राप्त हुई है बताई इस प्रश्ने का उत्र इसका उत्र हडपा से हमें प्राप्त हुआ है किस सिंदुकालिन अस्थल से एक इट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुट्टे के पंजों के निशान हमें मिले हैं इसका उतर है C चहुंदड़ो से हमें यह जानकारी मिली है कि बिल्ली का पीछा कर रहा है तो यह हमें जानकारी मिलती है किस हडपा कालिन अस्थल से प्राप्त जार पर चोंच में मचली दबाय हुए चिडिया एवं पेड के नीचे खड़ी लोमडी का चित्रांकन हमें देखने को मिलता है जो कि पंज तंत्र की लोमडी के जो कहानी है उसमें दर्स आया गया है तो आपको बताना है किस अस्थल किस प्रांत में हुई यह नि स्वतंता के बाद भारत में सबसे अधीक किस अस्थान से हडपायोगिन अस्थल प्राप्त हुए यह किस प्रांत से प्रांत हुए इसका उतर option number A, गुजराथ से, ठीक है, next question है, 69 number का question है, निमलिखित में से कौन सी फसल हडपा कालीन लोगों का मुख्य खाद्यान नहीं था इसका उतर है C, चावल, चावल नहीं था, जो दाले और गेहूं थे, next question है, आपके सामने यहाँ पर कथन है और कारण है, ठीक है, तो आपको यहाँ पर चुनना है कि कौन सा जो है option सही होगा, कथन है, हडपा तथा मोहन जोद्रो अब विलुप्थ हो गये हैं, और इसका कथन के दोरान प्रकट हुए थे, अब आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर सही है, इसका उतर है A, देखे, A और R दोनों सही है, यानि दोनों कथन सही हैं, और R जो है, वो A की सही असपश्टी करता है, यानि हडपा और मोहन जोद्रो अब विलुप्थ हो गये हैं, यह कि कथनों पर विचार करना है और बताना है कौन सा कथन जो है, वो सही है, दू कथन है, पहला कथन है, यह मुख्यता है लोकिक सभेता थी, तथा उसमें धार्मिक तत्व, जद्यब उपस्चित था, वर्चस्र साली नहीं था, दूसरा है, उस काल में भारत में कापास सिवस्त बनाए दाते थे, तो बताए सिंद्धवाटी सभेता के लिए कौन सा कथन सही होगा, इसका उतर है option number A, यानि किवल एक सही है, option number 1 जो है, वो सही है, दूसरा वाला जो है, वो सही नहीं है, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, next question की तरफ, यहाँ पर आपको सूची दिया आपको मिलान करके बताना है कि कौन सा अस्थल जो है, किस राजे से जुड़ा हुआ है, बहुत important question है, बताए इस प्रश्न का उत्तर, एक मैं इस question में थोड़ा सा correct कर दू, यहाँ पर दोनों option सही है, ठीक है, कपास बिलकुल उत्तपादन होता था, मैंने आपको बताया ही question में, तो कपास का भी उत्तपादन सबसे पहले यहीं पर हुआ था, तो यह भी कथन सही है, पहला और दूसरा दोनों सही होगा, ठीक ह यह दोनों कथन जो है, आपके क्या है, यह सही है, यह चीद ध्यान में आपको रखना है, ठीक है, एक अत्तरवे question का दोनों option सही है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, तो इस question का उतर जल्दी से बताईए, हड़ा पास्थल और उसके राज्ये, कहां परिस्थित हैं, इसका उतर जाएगा पहले के साथ, और चौथा जाएगा दूसरे के साथ, यानि कि मांडा जो है, वो महराष्टर में, दैमाबाद जो है, एक मेंट, मांडा जो है, जम्मु कस्मिर में, दैमाबाद कहां पर है, महराष्टर में, काली बंगा कहा हैं, तो राजस्थान में, और इसके अ अगला कोशन है हडपा कालीन अस्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ती नहीं हुई है आपको बताना है कि हडपा कालीन अस्थलों में किस धातु की प्राप्ती नहीं हुई है इसका उतर है डी यानि कि लोहा ठीक है लोहा की प्राप्ती नहीं हुई है हडपा कालीन अ बताई इस प्रश्ण का उत्तर, इसका उत्तर है सेर, ठीक है, सेर के बारे में जानकारी ने मिलती, वो क्या है, व्याग्र है, उसके बारे में जानकारी मिलती है, अगला कोशन है, चहुदोडो के उत्खरन का निर्देशन किस ने किया था, चहुदोडो का जो उत्खरन हुआ यह भी आपको द्यान में रकना है जे एज मेक हे अगला कोश्ण सिंध उघाती यानि कि हडपा के लिए मेशोपोटामिया रिकार्डों में निम्दिकित मेशे किस सब्ध का प्रियोग किया गया है लहाडपा जो घाटी थी यानि स्भी दुगाटी सभ्यता उसके लिए किस सब्द का उपयोग किया गया है मेणियोप्रटामिया के जो रिकार्ड थे जो भी वहाँ पर डाटा मिला है इसका उतर है मिलुहा, याद रखेगा मिलुहा उपयोग किया गया है इस सब्द का, ठीक है? चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्ण है, तीन क्रमों यानि तीन पगों में तीनों लोग को मापने के लिए, मापने के काड किसे उपकरम कहा गया है? किसे जो है क्या कहा गया है? उपकरम, आपको बताना है किसको उपकरम कहा गया है? इसका उतर है D, यानि कि विश्णू को कहा गया है, चलिए, नेश्ट कोशन, यहाँ पर सुमेलित करना है, ठीक है? आपके सामने एक साइड में दिया गया है, नाम और दूसरे साइड में आप आपको देवता बताईए आपको मिलान करके बताने किसको किस रूप में जाना जाता है किस चीज के लिए देवता के रूप में जाना जाता है तो option है आपके सामने पढ़के बताईए यहां पर ABCD के फार्मिट में जल्दी से इसका उतर बताईए इसका उतर है पूर्षन जो है वो विवाह के देवता है, रूत्र जो है यह बशुओं के देवता है, गोश की जो है यह जगत के पिता है, और आदिती जो है यह देवों की महान माता है तो यह आपके आफ्षन हो जाएंगे एक, दो, तीन, चार मन विश्मृति मुख्यते किस से संबंदित है मन विश्मृति में हमें किस चीज से जानकारी मिलती है किस व्यवस्ता से, किस पद्धिती से रेटर जानकारी मिलती है इसका उतर है समाज व्यवस्ता से ठीक है नेस्ट कोशन गायत्री मंत्र की रचना किस ने की थी आपको बताना है गायत्री मंत्र की रचना जो है वो किस ने की थी अब हम आगे बढ़ रहे हैं हमारा पहला चैप्टर समाप्त हो चुका है दूसरा चैप्टर इस्टार हो चुका है सिंदुगाटी सब्विता खतम और व अविस्ता किस च्छेत्र से संबंदित है। इसका उतर है इरान आपका यहां पर उतर हो जाएगा। next question कौन से कौन सी एक रिगवैदिक आरियों की लाचडिक विसेस्ता नहीं है यह रिगवैदिक आरियों की कौन सा एक विसेस्ता नहीं है एक गुड नहीं है आपको बताना है चार option दिये गया है इसका उतर आप्शन नमर बी वे लोहे के उप्योग से परचित थे ये उनकी विसेस्ता नहीं है ठीक है बाकि जितने भी आप्शन दिये गए है A, C और D ये सभी के सभी क्या है सही है अगला कोशन रिग वेद में निम्नांकित किस नदियों का उलेक अफगानिस्तान के साथ आरियों के समंद का सूचक है बताई इस प्रशन का उतर इसका उतर आप्शन नमर सी कुम्भा और ये जो है आपका लिखा है क्रमू ठीक है कुम्भा और क्रमू यहाँ पर सही उतर हो जाता है नेक्ट कोशन आपके स्क्रीन पर धर्म तथा रितु भारत की प्राचीन वैदिक संस्कृति के एक केंद्रिय विचार को चित्रित करते हैं इस संद्र में निम्लिखित कथनों पर विचार करना है आपको धर्म और रितु के बारे में रित के बारे में बताना है कि कौन सा कथन जो है वो सही है अराम से पढ़िए और उत्तर बताईए इसका उतर है सी एक और दो दोनों सही है देखिए धर्म जो है वो व्यक्तिके दाइत्व स्वयम तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत करतव्यों की संकल्पना है तो यह भी सही है दूसरा रित जो है वो मुलभूत नायतिक विधान था जो कि स्ष्ट और उनमें अंतर निस सारे तत्यों के नियातिक विधान था और धर्म कत्याराइब दो कथन हैered स्वेक्तिगत क्यों कुल्पना है मुलान करना है दूसरा आधनिक नाम दीघा औरaktना हैं कि लाधनिक नाम दिया गया है इसका उतर है दो तीन एक और चार अब ध्यान से देखेगा जतने भी वैदिक नदियों के नाम और यहाँ पर आप्शन में बता रहा हूँ वो सभी के सभी क्या है बहुत ही जादे इंपोर्टेंट है आपके अपकमिंग एक्जाम के लिए अब देखे आप्शन नमबर B देखे क्या कहा रहा है कुमभा जो है यह काबुल पहले कुमभा नाम था अब काबुल कहते है उसको पुरशनी को क्या कहते है रावी नदी कहते है सदा नीरा को क्या कहते है गंडग नदी कहते है उसके अलामा सतुद्री को क्या करते हैं सतलद नदी करते हैं तो यहाँ पर आपको यह नाम याद रखना है जो कि वैदिक नदीयों के नाम है प्राचीन में और आधुरिंग नाम है रिग वेद में कुल कितने सूक्त हैं आपको बताना है रिग वेद में कुल कितने सूक्त है इसका उतर है 1028 next question पूर्व वैदिक अर्यों का धर्म मुख्यते हैं क्या था इसका उतर है प्रकित पूजा और यग्य करना ठीक है पहले मूर्थ पूजा नहीं था प्रकित की पूजा करना था और यग्य करना था निमिकित में से किसे भारतिय परमाणवाद का जनक माना जाता है इसका उतर है महर्ची कड़ाद ठीक है ये भारतिय परमाणवाद के जनक माने जाते हैं संबनित राजा विदेद्य माधव से संबनित रिशी कौन थे इसका उतर है रिशी गौतम रहुगड ऑप्शन नंबर डी रिशी गौतम ठीक है तो यह आपका यहां पर उत्तर हो जाता है कितने कोश्चन होगे 90 तो पहले पार्ट में बताया था आपको कि जितने भी कोश्च होगे बहुत इंपॉर्टन होगे तो पहला पार्ट यहां पर आपका समाप्त हो गया अगर आपको यह क्लास अच्छा लगा हो तो फ्लीज वीडियो को लाइक करिएगा अगर आपने अभी तक सरकार एक्जाम वाला चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो आप यूटूब सारे कंटेंट प्रवाइड किये जाते हैं तो आप वहाँ पर जरूर विजिट करें विजिट करना बिल्कुल में मत भूलें क्योंकि सारे इंपॉर्टन चीज़ें आपको यहां पर प्रवाइड की जा रही है इसके लावा इस क्लास से लिटर पीडिया प्राप्त करने के आप हमारी टेलिग्राम ग्रूप से जोड़ सकते हैं सरकारी एकजाम वाला आप सर्च कर लिजेगा ठीक है तो इसी के साथ वीडियो को इंट करते हैं मिलते हैं नेक्ट वीडियो में नेक्ट पार्ट में तब तक के लिए जैहिन वंदे मात्रम